नमस्कार, Education Aapke Dwar channel में आपका स्वागत है। आज हम हड़प्पा सभ्यता से संबंधित ऐसे और दस प्रश्नों के उत्तर जानेंगे जिसे विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर कौन सा था? तो इसका सही उत्तर है हड़प्पा। अगला सवाल, हड़प्पा सभ्यता की खोज कब और किसने किया था? इस प्रश्न का उत्तर है 1921 ईस्वी में राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। मोहनजोदड़ो की खोज कब और किसने किया था? तो इसका सही उत्तर है 1922 ईस्वी में राखल दास बनर्जी के द्वारा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता है? सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल समुद्र व्यापार का मुख्य केंद्र माना जाता है? तो इसका सही उत्तर है लोथल को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वप्रमुख विशेषता क्या थी? सिंधु घाटी सभ्यता की सर्वप्रमुख विशेषता क्या थी? तो इसकी, इसका सही उत्तर है नगर निर्माण योजना, यानी कि नगर योजना। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हड़प्पा संस्कृति की मुद्राओं एवं पक्की मिट्टी की कलाकृतियों में किस पशु का चित्रण नहीं किया गया है? तो इसका सही उत्तर है गाय का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। सिंधुकालीन किस स्थल को मृतकों का टीला कहा जाता है?
इसका सही उत्तर है मोहनजोदड़ो को। इसे सिंधु का बाग भी कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हड़प्पाकालीन सभ्यता का सबसे विशाल अन्नागार कहाँ से मिला है? तो इसका सही उत्तर है मोहनजोदड़ो से। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हड़प्पाकालीन किस स्थल से बंदरगाह के अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही उत्तर है लोथल से। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। लोथल कहाँ अवस्थित है? तो इसका सही उत्तर है गुजरात में। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको इस प्रकार के और वीडियो देखना है तो मेरे चैनल से जुड़े रहें। मैं आगे भी इस प्रकार के वीडियो लाता रहूँगा। अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।